दोस्तो बॉलुवुट के जाने माने संगीतकार की जोड़ी को तो आप अच्छी तरह जानते होंगे जी हाँ दोस्तो हम बात कर रहे हैं बॉलुवुट के मशूर संगीतकार की जोड़ी नदीम श्रवन की जोड़ी को दोस्तों हाली में बॉलोवुड से एक बड़ी खबर सामने आई है कि मशूर संगीत का श्रवन कुमार राथोर का हाली में निधन हो गया है श्रवन कुमार राथोर के निधन पर उनके म्यूजिक पार्टनर नदीम सैफी भी खूब फूट फूट करोए हैं बातचीत के दरान उन्होंने कहा कि मैंने अपना छोटा भाई खो दिया साथी नदीम ने श्रवन और अपने रिष्टे के बारे में कई और बातों का खुलासा किया है لیکن دوستو क्या आप जानते हैं कि नदीम में अपनी और शरvan की किन किन बातों का खुलासा किया तो दोस्तों आज की हमारी इस वीडियो में हम आपको इसी के बारे में बताने वाले हैं तो देख इस बात की है, शुरू करते हैं हमारी आज की इस वीडियो को 12 अगस 1997 को म्यूजिक गूगल गोलशिंग कुमार की हत्या में शामिल होने का इज़ाम लगने के बाद भारत से फरार होकर लंडन में जाबसे नदीम शरवन फेम नदीम ने अपने म्यूजिक पार्टनर शरवन की कुरोना से हुई मौत पर शरवन को याद करते हुए कई दफ च्छोटे भाई को खो दिया बार बार आसो बहाते हुए नदीम ने कई बार इस पंक्ति को दोरा आय चन पलों के बाद जब नदीम ने खुद को संभाला तो उन्होंने कहा मैंने और शरवन दोनों ने इस जिन्ददगी में बहुत कुछ साहा है और हम दोनों को जिन्दग नदीम ने हम दोनों को बहुत परेशान किया मगर हम दोनों अपने लिए कुछ भी नहीं कर पाए नदीम ने दोनों की परेशानियों पर कुछ भी कहने से इंकार किया और उनसे जुड़ी और यादों को साजह किया बेह जर्जबाती लग रहे नदीम ने एक बार फिर से खुद को सम्हालने की कोशिश की और कहा मैं हमेशा से मुझे एक म्यूजिक पार्टनर मानने की वज़ाए हमेशा से एक बड़े भाई की तरह ट्रीक करता था और मेरे लिए उसके दिल में बहुत इज़त हुआ करती थी लोग अकसर मुझे बताया करते थे कि जब भी मैं शर्वन को फोन किया करता था तो वो मेरे समान में उठ खड़ा होता था और उसके बाद ही मुझे फोन पर बात किया करता था उसके मन में मेरे लिए इसकदर इज़त हुआ करती थी जिसे लफजों में बया करना मेरे लिए बहुत मुश्कल साबित हो रहा है आपको बता दे कि नदीम शरवन ने सत्ता के दशक में भोजपुरी फिल्म दंगल से एक संगीत का जोड़ी के तौर पर अपने करियर की शुरुआत की थी इसके बाद 1981 में आई मैंने जीना सीख लिया है ये फिल्म पतार संगीत का नदीम शरवन की पहली हिंदी फिल्म थी साथ ही जब नदीम से ये पूछा गया कि शरवन की कौन सी बात उन्हीं सबसे ज़्यादा याद आईगी तो नदीम ने बताया कि ऐसी कोई बाद शरवन की नहीं है जो मैं कभी भूल पाऊंगा उसकी हर एक बात मेरे जहन में ज़स्प है जिन्दगी में ऐसा कभी नहीं हुआ जब मैंने उससे कोई रिक्वेस्ट की हो या उससे कुछ कहा हो और उसने मेरी बात को टाल दिया हो एक छोटे बाई की तरह मेरी हर बात को गौर से सुनता था और हमेशा से हर बात को मानता था उसने कभी भी मुझे किसी बात के लिए इंकार नहीं किया ये कहते कहते नदीम एक बाफिर से भावुक होकर रोने लगी साथ ही नदीम ने ये भी बताया कि इतने सालों तक लंडन में रहते हुए वे शरवन के टच में थे और वे अक्सर उन्हें फोन किया करते थे नदीम ने बताया कि 20-25 दिन पहले ही मेरी शरवन से फोन पर बात हुई थी उस वक्त हमने धेर सारी बाते की थी हमारे बीच जल्द ही हमारे का में कंसर्ट करने को लेकर तमाम बाते हुई थी इस पर लंबे चली बाचीत का दरान हम दोनों ने फैसला किया था कि कोविट का सर कम होते ही और माहौल के समानिया होने पर हम दोनों कॉंसर्ट को लेकर तमाम बाते फाइनल करेंगे लेकिन हम एक बाफिर से मिलते और एक साथ में काम करते इससे पहले ही वैं मुझे छोड़ कर हमेशा हमेशा कले चला गया ये कहकर एक बाफिर नदीम फूट फूट करोने लगे तो दोस्तों आपको नदीम और श्रवन की जोड़ी कैसी लगती थी हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताए साथ ही अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करना ना भूलें अगर अभी तक आपने हमारी चानल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से हमारी चानल को सब्सक्राइब कर लें ताकि ऐसी ही बॉलिवूर्ट से जुड़ी लेटेस अपडेट हम आपके लिए लाते रहे